नमस्कार स्वागत आप सभी का नियूश्रूम पोस्ट की खास पे इसका स्पोर्ट स्पोर्ट पे अभी थोड़ी देर पहले ही कप्तान रोहिट शर्मा और जो हमारे चीफ सेलेक्टर अजीत अगरकर है उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस करकर जो टीम बनाई थी उसके कई सारी जो सवाल थे लोगों के मनें उन सभी सवालों के जवाब दियो और कह सकते हैं कि हमें जिन सवालों के जवाबों का इंतजार था जब से टीम का अनॉंस्मेंट हुआ है वो आखिरकार उन सभी सवालों के जवाब मिल गए आपको इस वीडियो में एक एक करके हम उन सभी ची पूछा गया कि कितना टफ ता उनको टीम में ना लेना क्योंकि आप समझ सकते कि वहां पर यह सवी जैसवाल और रोहिशर्मा के रूप में ओपनर मौजूद है विकेट कीपर में आप देखें तो संजू सैमसन और रिशाप पंद को चुना गया है और केल राहूल को बाहर कि इस पर बड़े सारी सवाल थे और इस पर अजीत अगरकर ने जवाब दिया और उन्होंने बोला कि इट वास हाड डिसीजन तो चूज बट उसके लाओ कहते हैं कि जो केल राहूल है वो अभी आईपेल में ओपनिंग कर रहे हैं और ओपनिंग में हमारे पास कोई भी स्लॉ इसी वेशे वह चुने नहीं कि जो कि यूटिलिटी है वह टॉप अडर के लिए पर हमारे पास पेस नहीं था और हम 15 मेंबर को ही चुन सकते थे जिसकी वह से केल राहूल और सुमन गिल नहीं कि दूसरा सबसे बड़ा सवाल जो इसमें निकल कर आया कि केल राहूल कि दूस क्रिकेट में उनकी जगह पर भी सवाल लोग उठा रहे थे जो पीछे पूर क्रिकेटर हो गया फिर ट्रोलर सोगे वह लंगातार उठा रहे थे आपको बता दे इस पर रोहिट शर्मा और अजीत अगरकर ने जब सवाल पूजा गया वह से और उनने साब साब क्लियर कर दि कि विराट कोली की स्ट्राइक रेट पर कोई भी डिसकसर नहीं हुआ क्योंकि हम जानते हैं कि वह कितने ग्रेट प्लेयर हैं और देर इस डिफरेंस बिविन IPL एंड ICC टूनमेंट वेनेवर इट कम्स तो ICC देर इन देर नीट सु टू भी एक्स्पीरेंस प्लेयर विराट अच्छी फॉर में है विराट कोली एसा नहीं करुब आज़ यह बहुत अच्छी फॉर मैं और विराट कोली को प्रूब करनी की ज्रू नहीं है यानि कि उनके स्ट्राइक रेट पर कोई डिसकसर नहीं था उनकी टीम की जगा पर सवाल में भी टीम में जगा पर सवाल कोई नहीं था ये तो सवाल त्रीसरा सवाल एक बड़ा इंट्रेस्टिंग सवाल था जो कह सकते हैं हर कोई जानना चाहरे था क्योंकि जब से मुंबाई इंडियन्स ने रोहिट शर्मा को कप्तानी से हटाया है तब से जानना चाहरे थे कि रो सवाल पूछा गया उन्होंने बहुत ही साफ शब्दों में कहा कि मैं इससे पहले कई सारे कप्तानों के अंडर खेल चुका हूं मुझे मुंबाई इंडियन्स में जो थी मेरे रिक्वार्मेंट ऐस बल्ले बास थी मुहां खेल रहा हूं और मुझे कोई दिकत नहीं है उन् उन्होंने जवाब दिया कि रिंको सिंग वस वेरी अन्फॉर्चुनेट वह बहुत ही क्लोज थे सेलेक्षन के पर जो टीम कॉंबनेशन थी उसकी वह सेलेक्ट नहीं हो पाए उप्टी मेंबर स्कॉर्ड में नहीं आपर पर वह हमारे साथ जाएंगे उनकी कोई भी गलती नहीं है उन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेस करी बट ही वाज अन्फॉर्चुनेट क्योंकि हमारे पास सिपंद्रा लोग को हम चुन सकते थे जिसकी वयसे यहां पर रिंको सिंग नहीं और एक और और है शिवम दूबे के बारे मापको बता देंगे ये कंफर्म हो गया कि श दवाल नहीं था मिडल और और एक फिनिशल जो होता है वहां पर हम लैक कर रहे थे एंड वी नीड़े डगाय हूं कैने हिट अब सिक्स्टू तो एनी बॉलर उनका यह कहना था हम किसी भी बॉलर को चक्के मार सके एक ऐसे प्लेयर की जरूरती एंडवे शिवम बैटे इन हिट टू एनी बॉलर चाहे वो स्पिनर हो चाहे फास्ट बॉलर हो तो उन्होंने हार्दिक पांड्या के साथ अब देखना होगा कि शिवम दूबे भी रहेंगे और फिर रिप्लेस्मेंट होगा पर शिवम दूबे टीम में होंगे उने चलो एक सवाल ही हो गया उसके पूछा गया तो अजीत अगरकन ने कहा कि there is a no discussion about the vice captaincy, Hardik Pandya is the vice captain and जो जैसे वो थे वो अभी भी रहेंगे इस पर कोई भी हमारा discussion नहीं हुआ और बात रही हार्दिक Pandya के form की उन्होंने बोला कि वो बहुत ही समय बाद cricket खेल रहें वो एक लंबी इंजरी के बाद आ रहे ही is improving day by day match by match तो हमें उमीद है कि वो अच्छा करेंगे जिस तरीके से हार्दिक Pandya की गेंदवाजी एक difference लाती है वो टीम के combination के लिए टीम के balance के लिए बहुत ही important हो जाती है यह सवाल हो गए उसके अलावा अगर बात की जाए तो यहां पर अजीत अगरकर ने और भी कहा कि जो 220 रनों के आसपास की बात होती है कि IPL में अब 240 बन तो हमारी टीम के पास वो टाकत है कि वो बना सकते तो इस पर अजीत अगरकर ने कहा कि वैसे तो डिफरेंस है दोनों में पर अगर बनता है तो हमारी टीम में चंपता है कि वो भी 220-230 रन वहां पर बना लिए चीजे कुछ निकल कर आई जो बहुत बड़ी चीजे थी अग आपको बताया और उसके अलावा और उनने बेसिक बेसिक चीजों पर बात करें कॉम्बिनेशन को लेकर रिंकु सिंग को लेकर वह सी सुंदर को लेकर बात की ओफिस्पनर नहीं है तो उनने बोला कि वो इतना क्रिकेट नहीं खेल रहे और इसकी वैसे ऑप्सिंस की तलास म मिला कर टीम उनके हिसाब से बहुत अच्छी है एक बार वो नियु यॉर्क या फिर वेस्ट इंडीस पहुचेंगे वहां पर प्रेस कॉन्फेंस होगी वहां पर कंडिसन को देखेंगे फिर प्लेंग की लेवन पर जवाब देंगे पर इतना तो है कि जो है टीम जो है हमार से खिलाड़े चाहिए बस एक दो खिलाड़ियों का डिसकसन था जो इस आईपिल के थुरू हुआ है और हमने ज्यादा ध्यान नहीं दिया आईपिल में कोई किसी दिन भी हीरो बन जाता तो ऐसे में हम आईपिल की पहौंस पर नजर डाल कर आगे टीम सेलेक्ट नहीं कर सक तो अल्मोस्स सभी सवालों के जवाब फाइनली जाकर रोहिश शर्मा और अजीत अगर करने दे दिया तो यह थी पूरी प्रेस कॉन्फरेंज की रिपोर्ट अगर आपको रिपोर्ट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और देखते रिए निश्रूम प